सहरेन पूर में नदी के रप्टे पर आया पानी जान जोखी में डाल कर आवजा ही कर रहे बच्चे सहरेन पूर के बेहिट इलाके का है ये वीडियो वीडियो वारल होने पर भी प्रशासन नहीं लिये अभी तक कोई भी सो जी आपको बदा दे कि बरसात के जलते नदिया उफान पर हैं लगातार हो रही बरसात के जलते नदियों में पानी का बहाव तेज हो गया है जिसकी वज़े से नदियों से सटे इलाकों में भारी जल बराव है तो वह इसी बीच शोशल मीडिया पर साहरेंपूर का एक वीडियो तेजी से वारल हो रहा है जिसमें स्कूली बच्चे नदी के रप्टे पर आये पानी से होकर गुजर रहे हैं जान जोखी में डालते हुए बच्चे नदी से होकर गुजर रहे हैं और स्कूल जाते हैं देश का बविश्य कहे जाने वाले सेक्डो स्कूली बच्चे जान जोखी में डालकर 23 रफतार पानी के 20 रप्टे को पार कर रहे हैं जिसके एक वीडियो तेजी से शोशल मीडिया पर स्वक्त वारल हो रही है ये वीडियो सहरेनपूर बेहेर तहसील के गाउं रसूलपूर मज़ाडी के पास कब बताया जा रहे हैं जहां पर बना रफ्टा स्कूली बच्चों के लिए परेशानी का भी सबबन क्या है जब जब बरसात आती है तब तब सैक्डो स्कूली बच्चे अपनी जिन्दगी दाओं पर लगा कर रफ्टे के तीज बहाव पानी को पार करते हैं जिससे लगातार स्कूली बच्चे ही नहीं बलकी आमजन लोगों की जान भी चोखिम में हैं। रप्टे पर पानी के बीच के इस बार स्कूली बच्चे भी फस चुके हैं जीने बड़ी मुश्किल से बचाये गया। पूर में पानी में बहने से गाउं शेक पुरक एक रिक्ती की भी मोत हो चुकी है। वहीं ग्राम वास्यू में रप्टे पर पुल ना बनने से जन प्रतीनीदियों के खलाव रोश्पन पर है। ग्रामीनों का कहना है कि इस रप्टे पर करीब बीज गाउं परते हैं और बीज गाउं के ग्रामीन बर्सात के मुसम में जान जोकिम में डाल कर तेज रफतार पानी के बहाओ को पार करते हैं। ग्रामीन वास्यू का आरोप है कि चुनाओ के वक्त नेता लोग रप्टे परपुल बनवाने का आश्वाशन देखकर चले जाते हैं लेकिन जीट जाने के बाद आकर कोई भी नहीं देखता वहीं विधायक और सांसद सहीत शाषन प्रशासन किसी बड़ी घटना का होने का इंतजार कर रहे हैं इस ख़बर से जुड़ी अपडेट जाने के लिए आप बने रेस सिटी वैब के साथ अगर आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बाल आइकन जरूर दबाए